नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने आपको विमी की कहानी बताई थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे विमी का अंत हुआ था। बेहद खूबसूरत विमी का अंत कितना भयानक हुआ था, ये भी मैंने आपको अपने वीडियो में बताया था। ज़िंदगी के आखिरी समय में विमी को अपने ही लोगों से वो बेवफाई मिली थी जिसकी कल्पना एक फिल्म स्टार तो क्या, एक आम आदमी भी नहीं कर पाएगा। विमी की मौत एक सरकारी अस्पताल के जनरल वार्ड में हुई थी और उनकी डेड बॉडी को एक ठेले पर लादकर शमशान घाट तक ले जाया गया था। विमी की कहानी जिसने सुनी थी वो फिल्मी दुनिया की चकाचौंध के पीछे का सच देखकर दंग रह गया था। उसी कहानी में मैंने आपको विमी के जन्म से लेकर मौत तक की कहानी बताई थी। जिसने वो वीडियो नहीं देखी है वो चाहे तो वीडियो को देख सकता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि विमी के दो बच्चे थे, एक बेटा एक बेटी। पहले बात करता हूँ बेटी के बारे में। विमी की बेटी के बारे में कोई खास जानकारी उपलब्ध नहीं है। मैंने बहुत सारा रिसर्च किया है इस बात पे। कुछ लोगों का मानना है कि विमी की बेटी जब पाँच वर्ष की थी तभी उसकी मौत हो गई थी। वहीं कुछ रिपोर्ट्स के आधार पर यह भी कहा जाता है कि विमी की बेटी शादी करके विदेश में सेटल हो चुकी है और शादी के बाद वो कभी भी जो है इंडिया लौटकर नहीं आई। वैसे इनमें से कौन सी रिपोर्ट सही है और कौन सी गलत है ये पता करने में मैं नाकाम रहा हूँ, लेकिन इतना पता ज़रूर किया है कि विमी की बेटी का नाम शौना था। अब बात करता हूँ विमी के बेटे के बारे में। विमी के बेटे के बारे में जो है काफ़ी लोग पहचानते भी होंगे उनको, उनका नाम है रजनीश। रजनीश के बारे में जो जानकारी मैंने इकट्ठा की है वो मैं आप लोगों के साथ में आज शेयर कर रहा हूँ। विमी ने कलकत्ता के एक बड़े बिजनेसमैन के बेटे के साथ में लव मैरिज की थी। उनका नाम था शिव अग्रवाल। शादी के एक साल बाद जो है विमी ने एक बेटे को जन्म दिया। बेटे का नाम ससुराल वालों ने अपनी पसंद से रजनीश रजनीश अग्रवाल रखा। विमी का ससुराल कलकत्ता का एक बहुत बड़ा और फेमस परिवार था। कलकत्ता की एक बहुत बड़ी company GDPA steel casting private limited की स्थापना विमी के पति शिव अग्रवाल के पिता ने ही की थी। एक अमीर परिवार में पैदा हुए रजनी रजनीश बचपन से ही हाई सोसाइटी में पले बढ़े थे। उनके परिवार के संबंध देश विदेश के बड़े बिजनेसमैन परिवारों से थे। देश के बड़े नेताओं संग भी इनके परिवार की अच्छी बॉन्डिंग थी। विमी के जिंदा रहने तक फिल्मी घरानों तक इस परिवार की अच्छी जान पहचान हो चुकी थी। रजनीश की शुरुआती पढ़ाई दार्जिलिंग के मशहूर सेंट पॉल स्कूल में हुई। स्कूल खत्म करने के बाद रजनीश ने आर्किटेक्ट की पढ़ाई पूरी की और फिर झुंझुनावाला ग्रुप ऑफ कंपनीज में बतौर डिजाइनर काम करने लगे।
इस दौरान रजनीश को कंपनी की तरफ से जो है उस दौर के हिसाब से अच्छी सैलरी मिलती थी। साल 1993 में रजनीश ने जो है झुंझुनवाला कंपनी को ज्वाइन किया था। उस दौर में कंपनी की तरफ से रजनीश को बतौर पैकेज तीन लाख अमेरिकी डॉलर सालाना मिलते थे, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा अमाउंट है। अपनी इस नौकरी के दौरान रजनीश को जो है दुनिया के अलग अलग देशों में घूमने का मौका भी मिला। रजनीश को इसी दौरान कई अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। इसी दौरान किसी जगह पर उनका संपर्क हुआ आध्यात्मिक गुरु ओशो के साथ। इसके बाद रजनीश का मन जो है आध्यात्म की ओर झुकता चला गया था। इसके कुछ समय बाद रजनीश की दुनियादारी और महँगी नौकरी को छोड़कर आध्यात्म को पूरी तरह से आत्मसात कर लिया। इसके बाद रजनीश जो है ओशो के पूना वाले आश्रम में रहने लगे। पूना में ही उस जमाने में ओशो भी उसी आश्रम में रहते थे। इस दौरान रजनीश जो है ओशो के काफ़ी करीब आ चुके थे आश्रम में रहते हुए। खुद ओशो ने खुश होकर रजनीश को जो है रजनीश का नाम बदलकर स्वामी रजनीश कर दिया था। इसके बाद जब रजनीश स्वामी रजनीश बनकर ही पूरी दुनिया में फेमस हुए, इसके साथ ही दुनिया भर में आने वाले श्रद्धालु उन्हें जानने पहचानने लगे। इसके बाद ओशो जब दुनिया से विदा हुए तो रजनीश जो है आश्रम से दूर हिमालय की वादियों में एकांतवास में चले गए। लगभग नौ सालों तक स्वामी रजनीश ने हिमालय की वादियों में एकांतवास किया। इसी दौरान उनके संपर्क में आई कुछ विदेशी श्रद्धालुओं ने इस उनसे कहा कि आप जो है ओशो के बाद उनके आश्रम के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, आप स्वामी ओशो के विचारों को दुनिया भर में क्यों नहीं पहुंचाते। इसके साथ ही रजनीश ने उनकी बात मानी और 2007 से इन्होंने विश्व भ्रमण करना शुरू कर दिया। इस दौरान इन्होंने जो है दुनिया के अलग-अलग देशों के 80 शहरों में मेडिटेशन और संन्यास कैंप लगाए। आध्यात्म की दुनिया में आज जो है रजनीश एक बहुत बड़ा नाम बन चुके हैं। देश की देश ही नहीं विदेशों में भी जो है इनकी एक अलग पहचान है। पहचान के साथ साथ में देश विदेश में इनका काफ़ी आदर और मान सम्मान भी है। इनके आश्रमों की एक सबसे खास बात यह है कि इसमें किसी भी प्रकार का शुल्क या रजिस्ट्रेशन फीस नहीं ली जाती है। हालाँकि कोई अगर इस कोई श्रद्धालु वहाँ पर ठहरता है या इनके आश्रम की सुविधाओं का इस्तेमाल करता है तो इनके बदले में उन्हें शुल्क देना पड़ता है। स्वामी की लोकप्रियता बढ़ने का एक मुख्य कारण ये है कि ये अपने आश्रम में कोई फीस नहीं लेते हैं। आपको बता दूँ कि ओशो के अंत समय में जो है रजनीश और ओशो के संबंधों में थोड़ी खटास आ गई थी और उनका कारण था ओशो की बेतहाशा संपत्ति। उनकी जो अनलिमिटेड संपत्ति थी आश्रम की, उसकी वजह से इनके संबंधों में आखिरी समय में थोड़ी सी खटास आ गई थी। ओशो से इनके कुछ बातों को लेकर मतभेद भी मतभेद भी थे। रजनीश का कहना था कि ओशो अपने आश्रम में आने वाले लाखों श्रद्धालुओं से मोटी फीस वसूलते हैं, जिसका कहीं पर भी कोई भी हिसाब किताब नहीं रखा जाता है।
ओशो के बाद स्वामी रजनीश की लोकप्रियता जब अचानक से बढ़ी तो कई लोगों ने इन्हें अपना खुद का आश्रम खोलने की सलाह दी। कुछ श्रद्धालुओं ने इन्हें गोवा में आश्रम खोलने का सुझाव दिया। स्वामी रजनीश का जादू जो है लोगों के सर इस कदर चढ़कर बोलता था कि इनके श्रद्धालुओं ने गोवा में बिना इनसे पूछे ही आश्रम के लिए ज़मीन खरीदने के लिए चंदा इकट्ठा करना शुरू कर दिया था। श्रद्धालुओं की भारी डिमांड पर रजनीश जो है साल 2010 में भारत लौटकर वापस आ गए और गोवा में 50 एकड़ ज़मीन आश्रम के लिए खरीद ली। स्वामी रजनीश जो है अपने गोवा वाले आश्रम को इको विलेज के तौर पर डेवलप करना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने आश्रम का नाम रखा था मिस्टिक रोज विजन। लेकिन सरकार से जो है परमिशन मिलने में रजनीश को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। स्वामी चाहते थे कि गोवा सरकार इनके आश्रम को 2021 डेवलपमेंट प्लान के तहत जो है मंजूरी दे, लेकिन सरकारी तंत्र और राजनेताओं के भ्रष्ट रवैये ने इन्हें इतना परेशान कर दिया कि इन्होंने भारत को फिर से छोड़ने का विचार बना लिया और एक दिन भारत से सीधे जो है मैक्सिको चले गए। 2009-2010 में जो है इन्होंने मैक्सिको की सरकार की तरफ से जो है आश्रम निर्माण की मंजूरी मिल गई थी। दो साल के अंदर ही मैक्सिको वाला जो आश्रम था वो पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका था। 50 एकड़ में फैला ये आश्रम दुनिया भर में आध्यात्म की खोज का सबसे बड़ा केंद्र है। आश्रम में आने वाले लोगों को सभी तरह की सुविधा दी जाती है। ये आश्रम आज तक जो है एनजीओ की तरह काम कर रहा है। आज स्वामी रजनीश जो है मैक्सिको के इसी आश्रम में रहते हैं। अपनी पुरानी ज़िंदगी से या अपने माता-पिता के पास्ट से आज शायद ही रजनीश का कोई संबंध हो। विमी जिस तरह अंत समय में एकदम अकेली थी और कोई उनके पास तक नहीं था, वही विमी आज अपने बेटे को देखती होगी तो खुश होती होगी कि भले ही उसके पास अंत समय में कोई नहीं था, लेकिन उनके बेटे के पास पूरी दुनिया के लोग हैं। कितने लोग विमी के बेटे से वाकिफ़ थे और कितने लोग जो है पहली बार ये जान रहे हैं कि विमी के बेटे रजनीश हैं, स्वामी रजनीश हैं। स्वामी रजनीश जो है आध्यात्म की दुनिया में बहुत बड़ा नाम है। एक फिल्मी सितारे जो अपने आप को सेलिब्रिटी कहते हैं, शायद उससे कहीं ज़्यादा बड़ा नाम स्वामी रजनीश का है। स्वामी रजनीश के बारे में आप लोगों की क्या राय ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।